असलाम अलेकूम वेलकम टू माई चैनल वर्ल्ड स्टाइल यूटूब आज वर्ल्ड स्टाइल आपके लेकर आया एक अलग मुन्फरिज चीज एराकी चादर की कटिंग किस तरह से कटिंग होती है और कितना कपड़ा चाहिए यह मैं आपको कटिंग बताता हूं और हमारे साथ मुहम्मद भाई भी हमारे साथ है अच्छा यह देखिए इराकी चादर में हमें 136 इंच कपड़ा चाहिए यह मास्तर साथ यह 136 इंच यानी 136 इंच जी 136 इंच यह देगे इस शाट और इसका आर्प्स क्या होगा मास्तर साथ का जी इसका बहुत यह दो कितना गज होगा यह मैं आपको गज करके नापकी बताता हूं कि गज कितना हुआ है और माथक्ट आप यह बताएं कि एस जो ये इत्र स्वे कम कपड़े में यह नहीं बनेगी इतना आपको जरूरी लेना पड़ेगा कोने चार्गस कपड़ा है यह पूने चारगस कपड़ा है साड़ें तीन मेटर हो गया यह और इस सबक्सक्राइब करनाओं सबसे पहले प्रवाइब लिए इस तरह से इसको डबल में फॉल्ड करना है यह देखें इस चादर की लेंद बैक से लेंद होती है बड़ी कि फरंड से बड़ी लेंद होती है बेक की इस तरह से इसको फॉल्ड करकर कि अचाय यह देखें आप यह से नहीं हारा हमारी भेहनों को समझ नहीं आएगी जड़ा तर प्र दुबारा से समझ तरह हैं को पहले निए तरह को डबल कर लिए यह यह जो पीस आप ने लिया था तार्टी 106 एक डबल कर लिए डबल करें ने के बाद यह तो इसका जो फॉल्डिंग वाला इस्सा यह यह तो यह आप ले कर आ जाई है यह वार्ड कर आए जो भी इस तरह से शेक्तिम कर अप लेकर आ जाई है एक इंच कम यह देखिए यह देखिए यह एक इंच निकालना वह नहीं कर फो हम ने बहुत शुक्रिया करते हैं जिन्हों अबाया था मेकसी स्टाइल उन्होंने कटिंग की खुझ सी नाइम हमें बहुत शुक्रिया कहा कि आपका बहुत शुक्रिया तो हमने आपकी हिसाब से वीडियो के अच्छा सिला अज्व combo की कुछ अच्छा सिला तो महरबानी आपने हमें lunac है देखे इसको यह आलपिंसर हो लेता कि कपड़ा सिलिप नहीं हो इस को यह हमने यह इस तरह यह पिछा लिया यहां से हमने इसको आलपिंसर हो नहीं है ने कि कपड़ा सिलिप नहीं हो यह कि जो हमने आगे रखना है यह वो हमने यह इतना आगे रख लिया यह रेव कपड़ा होता है इसके लिए थोड़ी जमीन पे भी आप लोग कटिंग कर सकती है भेने असानी से होगा कि अग्युश्ट कि लोगां कि अब डर्म अपने को यह व्मक्राइम कर्णा मार में फच्राइब कि आप आप documentation आबरभी मार अब protected classe तरह करना है कि इस चाधर का लुक बहुत अच्छा आता है हमारे पकफी के आडर हैं माशालाह लाइकि इस तरह से इसको हम ले इसको अंदिया है या बाई करना चाहें खरीदना चाहें तो यह हमारा कॉंटेक नंबर है और यह उपर वाले जो नंबर पाकिस्तान के लिए और नीचे वाले इंटरनेशनल के लिए वर्ल्ड वाइड शिबिंग अवेजिबल है और यह हमारा शौप का एड्रेस है और जो कराची में रहते हैं हुआ हागया वर्lor्त का निशान लागा दिया अच्छा इसके बेक की लेंद spend उसकी 10 इंच बढ़ी होती है लाग्ष करंट की लेंद से बेग में उर्ट आपनी है अच्थाम अच्चान यह बताईद कि अबने को मताल क्या चान है यह उन्या चाहिए लागा इससे हे इसका पार और इसठा लगा लिए और यह ज़ी बढ आइगा आगे घाना को कि एसका अर्ज समय इसका अर्ज मिन्त होता है जाधा कि फूरा अर्ज सा तो यह एक इंच कप्ला छोड़ कर यह इसकी लेंट नापनी है अच्छा यह जो एक इंच कप्ला यह देखें यह छोड़ा था यानि इदर से यह इस तरह से नापना ने इसको इतना आपने यह यहां से है यह 60 इंच ही हो गया है इसकी लेंट साट है अच्छा यह 65 इंच इसकी फरंट की लेंट होगी और बेक की लेंट अब जोड नहीं आता से ढ़र आइकें पर जोड आये सका फरंट पूर और आरा इसकी आज यानि अगर जसकी की अभी एक किस लेंद का है अब यह सीटी ऐट इंट नफी लेंद बन सकती है याँनि जिसका जिसकी हाइड पांच फिट साड़े पांच फिट हो तो इसको यह सही आईगी और गिन इसको पिर घृट हो उसको फिर मज़ीद और पीछे भैग सबस्क्राइब और फ्रंट पर ज्यादा गर लें एक सो च्छतीस कर देगे एक सोचालेस दो पैंतालेस बूभा किस तरह करें वह बेनों को हम बताते हैं ठीक है अचा यह देखिये अब इसका यह बैक का तो फरंट का ओमने निशान लगा दीए अब यह बैक इसकी दस इंच बड़ी होती है अब यह 65 इंच इसका फरंट था तो बैक होगी इसकी 75 इंच या नि फरंट पे इसके जोड नहीं आएगा बैक पे असीन का नाप पने लेना है यही से देंकि случае जहां से लेंक नापी थी है हमिरे रखनी है इसके घ्रक2ंड तार्टी 7 इंच रखनी है और इसके महां जो हमिरे थास्टी इंच भी लगा घ्रतिती हैं रखकर फर का ली दोनाप से पांच प्ञाई की रख είναι गल्त यहां 60 इंच या से छीज निशान से और खाके गवार। और दो शॉन्चक विल्ए की क्लीन दोड़े। लिए जो पर गरे जेशाभी ही ही अब यह है। इस तरह से दो पीरी चफते हुआ हुआ कि जूब गारे में एकुट असलिए ईटागी। यह जो निसान लग आता है हमने निशान हेता दौक कर डूब कर दीह कैं इस तरह से गटींग करकर इसका फिर यह सेंटर देना इस तरह से हिसको भूप्पा लगाना बहुता है निए इसके इंद्र कि अह gravity यहरे मोता ना आगे कि पीछे नियों भी यह बिछा हुआ है तो अपनी जागा पा रही है कि यह कटिंग करने के बाद इसको देखे इस तरह से फॉल्ड करकर इसको हम उपर की तरफ कर लेगे इसको इसे ताकि इसका बेग बेग का जो जोड है यह हम सही तरह से कटिंग कर सके अब इसको जो कपड़ा निकला नहीं है यह कपड़ा हम इसके बेग के इस्तमाल में लेगे अच्छा हमारी भेनों ने बहुत कोमेंट में रिक्वेस्ट की थी कि राकी चादर की वीडियो बनाएं तो हमें थोड़ा लेट हो गया तो हम इस वज़े से हम जल्दी नहीं में बना सके तो काम की थोड़े मसरूफया थी अब यह मास्र शब निचे जोड़ लगा झाले, इसका उपर यू जोड लगाना था है यह देखेगा अब यह इसका निशान को यह यहां पर लेकर आना इसका गुलाई करनी है इसका इसक यह बेक की गुलाई के निशाने बेक लेंट की फरंट का बिलकुल सीधा होगा यह फरंट की गुलाई नहीं होगी फरंट सीधी होगी ठीक है मास्तर साब चलें कटिंग करें और यह वीडियो थोड़ी ज्यादा लेंट की बन रही है लेकिन हमारा मकसद यह आपको तरीके से यह सबसम्झाएं फिर आप लोग अच्छे कटिंग कर सकें और सिलाई वगएरा कर सकें अच्छा मास्तर साब अब यह जो जोड रही आप क्या करें इस टिफ से जोड लगा लिजिए गा आधिये Sun की इसकी इस तरह से इस जोड़ लगा कि फिरस इस तरह से इसको जोड़ मे अब यह जाता है इस स्टेचिक से कर बारे में भी आपको सिपर होगे कि चीचिछ्ञआ हो आप लिया जाता है इसका इसा से जाता है यहां से भी चलिया जाता है। आप ज़ो यहां सामने से यहां से पेशानी से गो और बेग का जो निया जाएगा बेग कभी पेशानी से इतर इस तरह से जाएगा यहाँ थीक हैं अब यह देशा अपने हमारी बहने देख रही होगी कि जब हमने आगे इंचिटेप रखा तो बेग पे रहा है यो भी इद जोडर से याम बेग ने Quran करके हैं और यह फेस्न पर चोल्डर तक लेकर चा खा हfelt करगे और यह फिर इस तरह कफ लगाई गया विए तो वह शाब गए तो वहीं शाब अब और इसमें कमर वगए रगा किसी चीज का कोई नाप नहीं हो था फिटिंग वगए रगारा मास्टर सब चाहए जब जाए जब आपको बता दिया और इसका किस तरह से नाप लिया जाता है यह भी मैंने आपको ब अब इसको फॉल्ड करकर ये इस तरह से करके इसको जो एक इंच का हमने दबाओ चोड़ा था ना यह इसी तरह से एक इंच की पत्टी इस तरह से सिलाई लगानी है ये पूरी आच्छा और ये करने के बाद ही अमने पिर इसमें जो आस्तिन का कुटका लगा हुआ है यहां पर यह कफ जॉइन हो जाएगा यह इस तरह से यह कफ जॉइन करने के बाद फिर इसकी साइड यह भी इसी तरह यहां से यह लगा है यह कफ बना कर इसको सिलाई से इधर से जॉइन होगा है अच्छा फिर क्या करना इसके बाद फि यह फोल्ड हो जाएगा फिर यह साइड होगी इस तरह से सिलाई लगानी है दोनों साइड होगी दोनों साइड होगी यह सिलाई लगानी है सिल साइड बंद करने के बाद फिर इसके फिलेर की एमिंग करनी है अच्छा कफ से सिलाई लगानी है कफ की जगा छोड़ कर यह कफ क इन कि लगता हैि यहां से देखी फरंट का अंगर ये सेंटर हैं लाष्टिक or सब्सक्राइब रखसकती हैं यह सामने लेख सकते साथ का मौने के बार कर सकते हैं इस्ट के निशान लगाने के हुआर निशान के बार करते हैं निशन है एक लाश्टिक सीरह यहां पर आएगा एक कर लास्टिक का सीरह तैया है ग्यारा ही लास्टिक आुफनीं की लाश्टिक घर रखनी उम्ने छोड़ना ताकि यह फैस के ओपर इस तरह से यह फैस बनाश्टिक से यह रॉक जाए रुकृ जाय और फिर वो पिन लगा लें सामने लगा लें लिगे डिस्क्रीबिंग में सब्सक्रीं के से वो घैली के सामने में मैं यह की शीड़ implor सकते हैं सामने में बटन भी लगा सकते हैं जिए कस्टूमर की रिक्वाइमेंट होती है उसके हिसाब से हम लोग यह बनाते हैं अच्छा विर हम अपनी भेनों से इजाज़त चाहते हैं इंशालला नेक्स वीडियो में फिर आप से मुलाकात होगी और जब तक अपना ख्याल रखेगा जब तक आप अ ख्याल रखेगा दौाओं में याद रखेगा अस्सलाम अलीकूम